नेपाल को मध्धिपस्चिम्म अवस्थित गुलरिया नगरपाली का छेत्र को यो एक बस्ती हो सन 2015 को शुरुवात को बिहानी अन्य समय जस्तेई आजपनी घाम को पहिलो जुलको संगई शुरुह देचा यहांका नगरपासी को देई निकी एक हातले पानी को भाणो समाद देई नजीको अडर गहारी तिरा हतार हतार जान देचन इई यूबग गहारी भीत्र को करीब 15 मिनिट को बसाई पच्छी नित्ति कर्म सकिरा बाहिर निस्किये यसरी खुल्ला ठाउमा दिशापिसाब गरने यूबगत यहांका एक प्रतिने धिवात्र हुन गुलरिय नगरपालिका को एक तथ्यांका अनुसार सन 2014 को अंतेतिरा अर्थात अक्टूबर महिना सम्मापनी करिब आधा जती घहर धुरी अर्थात पाच अजार दोई से अठतर घहर धुरी माँ बसवास गरने नगरबासी को घहर माँ चर्पी को ब्यवस्था थिये न यहांका बसेंदा खुल्ला इस्थान में दिशागरने गर्थे घहर नजिको बातावरण दुर्गंधित ने थियो भने टूल, बस्ती, खेत बारी माँ दिशा नदेखी ने कुने ठाउने थिये न जंगल, जहाडी, नदी खुला को किनार जस्ता खुल्ला इस्थान माँ दिशागरनो लाई सवैली सामन्ने मान थे तर पच्छिला दिन मा यहाँ का बासिंदा को सोच मा सकरात्मक परिवर्तना आयो आपने घहर मा शवचालाई अर्थात चर्पी बनावनो पर्चा खुल्ला इस्थान मा दिशागर्दा बातावरन का साथे मानव स्वास्थे मा नरामर असर पर्चा भनने बुजे पच्छी यहाँ का इस्थानी लगायत ससाना बाल बाली काले पनी सफाई मा ध्यान दिन थाले सन 2017 सम्मा मा आधारवोत इस्थार सम्मा को सर सफाई मा सबै को पहुंच पुर्याउने राष्ट्रिय लग्छे सहित को सर सफाई गुरियो जना 2068 अंतरगत नेपाल भरी सर सफाई का छेत्र मा विविन क्रिया कला फरू संचाल नहुदे आई रहे का छन सर सफाई गरे मा सफा सुगर हुँचा रा सर सफाई गरे मा मानी सुगनी रोगी हुँचा सर सफाई गरे मा सरीर सस्थ हुँचा सर सफाई गरे मा फाइदा हजार हुँचा सर सफाई गरे मा फाइदा हजार हुँचा रा सर सफाई गरे मा इस्थर ले इज्यत गर्छा र प्रैक्टिकल एक्षन को सहकारिये एवं DFID UK8 को आर्थिक सहयोग मा सन 2014 को अगश्ट देखी संचालीत सफार सुस्त गुलर्या परियोजना ले नगरपाली का भरी एक घर एक चर्पी भन्ने नारका साथ चर्पी निर्माण कार्य लाई एक अभ्यान के रूपमा संचालन गरे पची यहां को बासेंदा मा सरसफाई सम्बंदी चेतना बढ़िको हो सफार स्वस्त गुलर्या परियोजना ले इस्थानीय बासेंदा हरूलाई खाने पानी तथा सरसफाई को बारे मा जन चेतना जागरित गराउने उद्देशेले बिभिन्य कारेक्रम हरू संचालन गरियो इसरी संचालित कारेक्रम हरूमा तालीम, अभिम्यकिकरण, सडक नाटक प्रदर्शन, घर दैलो कारेक्रम, जन चेतना मुलक रेली, परचा, पंपलेट बितरन लगायात का थि सहज रूपली समझाउदा अटेर गरने बेक्तिलाई, खुला इस्थान मा दिशा गरी रहे के अवस्था मा सिठी बजायरा साब्धान गराउने अर्थात सिठी कारेक्रम पनी संचालन गरियो अन्ने कारेक्रम को तुलना मा सिठी कारेक्रम जन बड़ी प्रभावकारी देखियो यस्तो अभियान ले इस्थानिये बासी हरुलाई चर्पी निर्माण मा जागरुक पनी बनायो परियोजनाले खुला रूपमा दिशागर्ना बंदगर्नों को साथे बेक्तिगत सरसफाई का लागी अपनावन उपरने साब्धानी को बारे मा सर्वसाधरन लाई जानकारी गरावने उद्देशे ले नगर का बेभिन्ने स्थान हरुमा होर्डिंग बोड हरु समित राखे पची यहां को सरसफाई बेवस्थित बने को छा बर्दिया जिल्ला के एक लक्षे है सरसफाई इमें सब गर में चर्पी बने और जिल्ला के खुला दिशा मुक्त जिल्ला की रूप में घोशडा करे इख लक्षे के अनुरूप गुलरीा नगर पालीका ले एक लछ्चे तहे किया है कि यहीं चैत्र 15 गते तक गुलरीा नगर पालीका के सब वाड में वाड को खुला दिशा मुक्त घोशडा करने के बाद में नगर पालीका को घोशडा किया जाए और जिल्ला को भी वईशा के गते 2022 वईशा के गते जिल्ला को घोषड़ा किया जाए इअभियान में हम लोग सब आप लोगं जितने हो सब इअभियान में हम लोग शामेल है अब आप लोगं के हम पूछी था कि वाड नमर दुई अंतरगात ये जैनपुर गाउं है जैनपुर गाउं में आप लोग ने बहुत अच्छी तरीका से सवचालाई बनाया है चरपी किस-किस के घर में चरपी है किरपया आप लोग हाथ उठा दीजिए शब के घर में पना है परियोजना का प्रयास तथा इस्थानिय बासी को उत्साहवाट विस्तारे यहां का बसिन्दाहरू को सोच मा परिवर्तन हो दे गयो परियोजना शुरू हुनुभन्दा अगाडी नई गोसणा भैसके का तीन वोटा वडा हरू रा गुलरिय नगरपालिका बातावरन तथा जनस्वास्ते सस्था एनफो प्रैक्टिकल अक्षन तथा अन्ने इस्थानिय निकाय हरू को सामुहिक प्रयास बाट बाकी 11 वोटा गरी नगरपालिका का जम्मा 14 वोटे वोडा हरू खुला दिसामुक्त वोडा गोशना भैपस्चात सन 2015 को मे 25 तारिक अर्थात 2022 साल जेट एगार गते गुलरिय लाई खुला दिसामुक्त नगरपालिका गोशना गरीएको हो सरसफाई को द्रिष्टिले एस दिन लाई गुलरिय नगर के इतिहास मा विशेश दिन पनी मानिंच्छा एस दिन यो नगर बिहुली जहें सजिये को थियो नगरपासी को लागी खुशी रा उमंगा को कुने इसी मा थिये न यहाका आदिबासी जन जाती फारू पहाडिया रा गोडिया लगायत का विभिन जात जाती भाशा भाशी ले आपनो पहिचान जहलकाने पहिरन लगाय का थिये बिहाने देखी टोलबासी हरूले आ आपनो टोलबाटा आपनो सस्कृती जहलकीने जहाकी निकालेरा खुल्ला दिसामुक्त नगर घोशाना समाहरों मा सरीक हुनको लागी निस्किये का थिये जहन्डए आपनो महिना को अथक प्रयास पस्चात नेपाल को समिधान सभाका माननिय सदसे संजे कुमार गोतम बाटा गुलर्या लाई खुल्ला दिसामुक्त नगर पाली का घोशाना गरिये कुथियो गुलर्या नगर पाली का छित्र भित्र रहेका ओडा इस्तरी ए खानी पानी सारसफाई तथा सोचता समन्वे समिती, ओडा नागरिक मंच, टोल विकास सस्थाहरू, आमा समुह, बाल कलब, महिला स्वास्ते स्वेम सेविका, विद्ध्याले तथा समुदायमा आधारित संपुर्ण सस्थाहरू को सक्रिय सहवागिता एबं समलग नतामा आज गुलर्या नगर पाली का खुल्ला दिसामुक्त छेत्र घोशाना गर्ना गरियेको अभियान सफल हैको पाइन छा। बर्दिया जिल्ला लाई फुलाती समुदा जिल्ला को रूप मा घोशना गर्ना होनी यो काम मा लागना होनी सबै सबै लाई हासकरी किन जिल्ला विकास हमिति का संपुर्ण अधिकारे हरो महिला स्वेम सिवाग्रे हरो महिला कारी करता हरो रयो अभियान मा समुलंग नहुन नेपाल जस्तो अतिकम बिकसित देश का अधिकामस ग्रामिन भेग का नागरी खरू आज शवचाले, सोच्छा खाने पानी रा सरसफाय को अभाब का कारण बिविन रोग को जोखिमा रहे का छन नै यस्तो अवस्तामा बर्दिय बासिले आम मानिस को स्वास्ते र वातावरण प्रति सचेत भायरा इस्थानिय सुधार को लागी गरे को प्रियास र पाय को सफल्ता पक्कै उदाहरणी ये मन न सकिन छा गरीबीर अशिक्छा लाई घटाउं दै बिशोले सहस्राब्दी विकास लक्ष का लागी ताय गरे को बिवीद परिशुचक मद्धे सरसफाय लाई अवलंबन गर दै सन दुहजार सत्र सम्मको लक्षे पच्याओना बर्दिया जिल्ला नेपाल को तराई कई पहिलो खुला दिसा मुक्त जिल्ला घोशना भैको छा यो संपुर्ण जिल्ला वासी को लागी गर्व को बिशय बने को छा साथ ही अन्य जिल्ला को लागी समित नमुना बनन पोगे को छा सुछत की बद्ली करís मुक्त जिल्ला शजया जिल्ला दोड़ अरे की शिल्ला शरय हुआना बर्दिया सम्मक्त जिल्ला हुआternогा Kat.